मैं आज इस मान सदन के माध्यम से देश बर में विखरे पड़े कस्मीरी पंडित और अन्य विश्टापितों को कहना चाता हूँ नरेंद्र मोधी सरकार आपको न्याय देने के लिए कमिटेड है आप मुझे लिखे कस्मीर सरकार को लिखे किसी भी विख्यके बगर आपका रजिस्ट्रेशन कर दिया जाएगा आप मत्दार की वरोगे चुनाव भी लड़ पाओगे और जम्मू कस्मीर के अंदर आप मंत्र बनकर भी जा सकते हो आपको फुरा मान्यवार तीन यूद्ध भी हुए उननीस सो साजार साथ सो उनासी परिवार आज के पाकिस्तान अधिकूत कस्मीर से सरण लेकर भारत में आएं इन में से 26319 परिवार ततकालीन जम्मू कस्मीर राज्य में वसे और सेज 5460 परिवार अन्य भागों में बसे दूसरा यूद्ध हुआ 65 और 71 का और चंब और नियाबत शेत्र से लगबग 10,000 65 परिवार विश्तापीत हुए 3500 परिवार 65 के युद्ध में हुए और इतने ही करीब करीब 71 के युद्ध में हुए अब तक 47, 65 और 71 के युद्धों में लगबग 41,844 परिवार विश्तापीत हुए हैं उनको भी भारत सरकार ने ढेर सारी चिंता करिये मैं आगे बताता हूँ मगर एविल जो है मान्यवर तीन सिटे दो जम्मू कस्मीर से विस्तापीत परिवारों के लिए और एक सिट पाक उक्किपाई कस्मीर से विस्तापीत आये हुए कस्मीरी भायों के लिए रिजर्व करने का काम नरेंदर मोधी जी ने बहुत मन के साथ चाव के साथ और संवेदना के साथ तो मन्यवर यह जो फैसला है उसी एक का हिस्सा है जिस एक को सब चैलेंज करते हैं मैं उनको बताना चाहता हूँ जब आप पांच अगस्ट 2019 के बीज को चैलेंज करते हो तब आप Delimitation Commission Act को भी चैलेंज करते हो यह मत भुलो कि आप इनके रिजर्वेशन के खिलाप बात करते हूँ मानने वर डी लिमिटेशन कमिशन ने गंभीरतिय से विचार करने के बाद समूदायो का प्रतिम्री दित्वर नॉमिनेशन दरा कराने की सिफारीज की है और मानने वर जमुकस्मीर प्रसासन जो आज स्वाभाविक है राष्टपदी साजन है उसने भी अपना अभिप्राइड डी लिमिटेशन कमिशन को दिया था भारत सरकाने के घुरू मंत्रा लेने भी दिया था कि इनके प्रति सिंपथेटिक व्यू लेना चाहिए इनका प्रतिनिदी तो होना चाहिए जब वो अपनी जमिन में ही नहीं है तो एसेमली में कैसे चूंकर जा सकते ही मानने वर और ये आदेश उन्होंने प्रकासित किया था जीज को आज कानूनी जामा पहना कर मैं ये बील को लेकर उपस्तित हुआ हूँ मानने वर ये जो डिलिमिटेशन कमिशन ने और भी कई फ्यासले किये है मैं जरा सदन के सामने पुडव की स्थिती और अभी की स्थिती बताना चाहता हूँ पूर्व में जम्मू में सिर्फ 37 सिट थी 37 सिट थी अब नए डिलिमिटेशन कमिशन ने 37 से बढ़ा कर 43 सिट जम्मू क्षेत्र में बनाने का था मानिवर कस्मीर में 46 सिट थी 46 सिट थी अब 46 की जगे 47 सिटे बनाने का था इस तरह से जम्मू और कस्मीर दोनों को मिला कर 83 सिटे थी लद्दा की सिटे निकाल दिये क्योंकि वहाँ यूटी बन चुकी 83 सीटे थी उसकी जगे 90 सीटे अब डिलिमेटेशन कामिशन ने करिये जिसको भारत सर्कार ने माना थे और पाक उक्यूपाई कस्मीर की 24 सीटों को आरक्सित रखा गाया है क्योंकि हम अभी भी मानते हैं जिसको जो बोलना है वो बले इस सदन में बूला हुआ सब्द इतियास बनता है मैं आध फिर से कहना चाहता हूँ पाक उक्यूपाई कस्मीर भारत का है हमारा है और हमसे कोई नहीं जिते हैं मिश्चीत दी है, माने वार अब तक SCST की सीटों में बड़ी भी संगत्ताएं भी थी और जो भीग वीज़ाई की कहते थे समवेधन सील एप्रोच होना चाहिए, समवेधन सीलता होनी चाहिए, SCST के प्रती समवेधना से ही ये निर्णय हुआ है, पहले जो साथ सीटे थी SC की उसको हमने बरकरार रखा और SC की सीट सुन्य थी, क्योंकि धारा 370 पर्मीट नहीं करती थी, अब पर्मीट करती है, नो सीटों को रिज़र्ट करती है।